हाय गाइस पुष्पा चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में आप लोगों को मैं Candy cash loan application के बारे में बताऊंगा कि गाइस अगर कोई already Candy cash loan application से लोन लेके फंस चुका है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है, और गाइस अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि इस एप्लीकेशन से लोन लेके लोन को रिपेमेंट कर चुका है फिर भी दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है, और गाइस अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि इस एप्लीकेशन पे लोन लेके लोन को रिपेमेंट कर चुका है फिर भी दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है, जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आपका सेल्फी फोटो के साथ बैड वर्ड यूज़ करके आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आपका पर्सनल डेटा गैलरी का मिसयूज़ किया जा रहा है, और लोन रिपेमेंट के लिए आपको और आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल करके एब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ किया जा रहा है। तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है, इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को जो मैं सोल्यूशन बताऊंगा, अगर आप लोग इस सोल्यूशन को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। और इस एप्लीकेशन को लेकर आप लोगों का मन में काफ़ी सारे सवाल है कि क्या ये application N B F C registered, R B I registered है, क्या ये एप्लीकेशन आपके खिलाफ लीगल एक्शन ले पाएगा। तो इस वीडियो के थ्रू आप लोगों का मैं सारे सवालों का जवाब दूंगा। और साथ ही साथ इस एप्लीकेशन को लेकर आप लोगों का मन में जो डर पैदा हुआ है इस वीडियो को देखने के बाद वो डर पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। तो गाइस जरूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा और इस टाइप का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो guys Candy cash loan application की रियलिटी ये कि गाइस एक सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन है और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से आप लोगों को काफ़ी सारे लोन एप्लीकेशन लोन के लिए प्रेफर किया जाएगा और सारे के सारे लोन एप्लीकेशन थ्री थाउजेंड से लेकर फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड करता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किया गया सारे के सारे लोन एप्लीकेशन के इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। और गाइस सपोज अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किया गया कोई भी लोन एप्लीकेशन की तरफ से आप लोगों को लोन मिल जाता है तो सेवन डेज के अंदर आपको जो भी लोन अमाउंट रिसीव होगा उससे दो गुना पैसा सेवन डेज के अंदर रिपेमेंट करना होगा। और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा गाइस अगर आप लोग Candy cash loan application से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा और इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए किस तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जाता है। तो guys Candy cash loan application के ऐड आप लोगों को ज़्यादातर फेसबुक इंस्टाग्राम पे दिखने को मिल जाएगा। और आप लोग क्या करें, इस एप्लीकेशन की ऐड देख के इस एप्लीकेशन की रिव्यू वगैरह चेकआउट ना करके सीधा जाके लोन के लिए अप्लाई कर दे रहा है। और गाइस जब आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं उसी टाइम आप लोगों को काफ़ी सारे परमिशन अलाउ करने के लिए कहा जाता है और आप लोग क्या करते हैं सारे के सारे परमिशन को अलाउ कर देते हैं। और उसी टाइम ये एप्लीकेशन क्या करता है, मोबाइल की data gallery contact list access कर लेता है। फिर गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों को लोन मिल जाता है तो सेवन डेज के अंदर लोन रिपेमेंट के लिए डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जाएगा। और इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन क्या कहता है, लोन रिपेमेंट के लिए कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को कॉल करके एब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ करता है। और इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए ऐसा भी कहते हैं कि लोन अप्लाई करते टाइम आप लोग जो सेल्फी फोटो अपलोड करते हैं उस फोटो के साथ न्यूड फोटो ऐड करके उस एडिटेड न्यूड पिक्चर को कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड करता है।
और साथ ही साथ ऐसे भी कहते हैं कि फोटो के साथ बैड वर्ड यूज़ करके कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है, जैसे कि फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर, रिलेटिव, सबको सेंड करता है। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसे भी कहते हैं कि लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करता है और बोलता है कि इस यू पे लोन को रिपेमेंट कर दीजिए। अगर आप लोग इस यू पे लोन को रिपेमेंट करेंगे तो आपने लोन रिपेमेंट किया है, वो एप्लीकेशन पे अपडेट नहीं किया जाएगा। फिर दोबारा इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जाता है। और इसमें आप लोगों को साफ साफ कह देता हूँ कि इस टाइप के सेवन डेज वाले loan application NBFC registered, RBI registered नहीं होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन ऐसा कहते हैं कि अपना अबाउट सेक्शन में कोई NBFC registered, RBI registered finance company का नाम ऐड कर देता है, ताकि आप लोगों को ऐसा लगे कि इस टाइप के सेवन डेज वाले loan application NBFC registered, RBI registered है और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई गाइडलाइन फॉलो नहीं करता है। लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट और सर्विस भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड करता है, सिर्फ सेवन डेज के लिए। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है, वो होता है harassment और ब्लैकमेल। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसा भी कहते हैं कि लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करता है और बोलता है कि एक एक्सटेंशन अमाउंट पे कर दीजिए, आपका जो टेन्योर डे है और सेवन डेज के लिए इंक्रीज़ कर दिया जाएगा और आगे जाके आप हाफ अमाउंट पे करेंगे तो आपका लोन क्लोज हो जाएगा। फिर गए सेवन डेज के बाद आप लोगों को और कॉल और एसएमएस करके लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जाएगा और आप लोगों को फुल अमाउंट पे करने के लिए कहा जाएगा। तो कहते ऐसे सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से बहुत तरीके से स्कैम किया जाता है। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसे भी कहते हैं कि लोन रिपेमेंट करने के बाद लोन की ज़रूरत नहीं है, रीअप्लाई नहीं किया है, फिर भी without any information loan provide करता है। फिर सेवन डेज के बाद कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल करके डबल पैसा वसूली करता है। तो अगर इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं Candy cash loan application के बारे में पूरा डिटेल्स में बता दिया कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी लिया जाता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सेफ एप्लीकेशन है कि नहीं। और कैसे अगर आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा। और के साथ ही साथ इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं ये भी बता दिया कि सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए किस तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जाता है। और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर कोई already Candy cash loan application से लोन लेके फंस चुका है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है। जैसे कि आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लिया है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है। और गाइस अगर किसी के साथ ऐसे किया जा रहा है कि आप लोग इस एप्लीकेशन पे लॉगिन करके आगे का प्रोसेस कंप्लीट नहीं किया, फिर भी विदाउट परमिशन आप लोगों को लोन प्रोवाइड किया गया है। और गाइस अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लिया है, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है। जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यू पिक्चर आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आपका फोटो के साथ बैड वर्ड यूज़ करके आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है और लोन रिपेमेंट के लिए आपका पर्सनल डेटा गैलरी का मिसयूज़ किया जा रहा है। लोन रिपेमेंट के लिए आपको और आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल करके अब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ किया जा रहा है।
तो गाइस इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए गाइस, अगर ये एप्लीकेशन अभी भी आपका मोबाइल पे है तो इस एप्लीकेशन के डेटा क्लियर करके इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दीजिए। फिर इस एप्लीकेशन के खिलाफ जाके एक साइबर क्राइम कंप्लेन कीजिए और साथ ही साथ साइबर क्राइम का जो हेल्पलाइन नंबर है, हेल्पलाइन नंबर पर भी कॉल करके पूरा डिटेल्स में बताइए कि इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन पेमेंट के लिए आप लोगों को किस तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है। और गाइस कभी सारे जगह पे अभी साइबर थाना भी खुल चुका है। अगर आपका डिस्ट्रिक्ट पे साइबर थाना है तो साइबर थाना पे भी जाके एक कंप्लेन जरूर कीजिए। और गाइस अभी आप लोगों का मन में इस एप्लीकेशन को लेकर सबसे बड़ी जो डर है, इस एप्लीकेशन की तरफ से आप लोगों को धमकी दिया जा रहा है कि आप अगर लोन को रिपेमेंट नहीं करेंगे तो आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल किया जाएगा। अब अगर लोन को रिपेमेंट नहीं करेंगे तो आपका एडिटेड न्यूड पिक्चर आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जाएगा। तो गाइस आप लोग इस एप्लीकेशन से डरिए मत। देखो गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन का लोन रिपेमेंट करेंगे तो आप लोन रिपेमेंट किया है वो अपडेट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। लोन रिपेमेंट करने के बाद भी आपको दोबारा harassment और ब्लैकमेल किया जा सकता है। और guys Candy cash loan application NBFC registered, RBI registered नहीं है। नहीं ये एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन ले पाएगा, नहीं आपके खिलाफ कोई पुलिस केस कर पाएगा। ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉल और एसएमएस करके harassment और ब्लैकमेल के अलावा कुछ नहीं कर पाएगा। तो गाइस इसीलिए अगर इस एप्लीकेशन की तरफ से आप लोगों को ऐसे धमकी दिया जा रहा है कि आप अगर लोन को रिपेमेंट नहीं करेंगे तो आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल किया जाएगा और आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट पे आपका एडिटेड न्यूड पिक्चर सेंड किया जाएगा। तो गाइस इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आप जो भी सोशल मीडिया अकाउंट यूज़ करते हैं जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सअप, अगर फेसबुक यूज़ करते हैं तो फेसबुक पे स्टोरी डाल दीजिए। अब अगर व्हाट्सअप यूज़ करते हैं तो व्हाट्सअप पे एक स्टेटस डाल दीजिए और बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है, मैं एक फर्जी और Chinese loan application से लोन लेके फंस चुका हूँ। अगर लोन रिपेमेंट के रिलेटेड मेरे नाम पे किसी भी तरह की कॉल और एसएमएस आए और मेरा कोई बैड पिक्चर सेंड किया जाए तो आप लोग इग्नोर करें। और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को कॉल एसएमएस करके बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है तो इस एप्लीकेशन की कॉल से बचने का सोल्यूशन क्या है। तो गाइस आप लोग अपना सिम कार्ड को टेन डेज से लेकर फिफ्टीन डेज तक ऑफ कर दीजिए। और गाइस अगर उस नंबर पर व्हाट्सएप अकाउंट है तो व्हाट्सएप अकाउंट को भी कुछ दिनों के लिए बंद कर दीजिए। ये नहीं कि आप लोग कुछ दिनों के लिए कॉल और एसएमएस पे इनएक्टिव रहिए। फिर गाइस कुछ दिन बाद जब आप लोग अपना सिम कार्ड और व्हाट्सएप अकाउंट को ऑन कीजिएगा तो आप लोग खुद देखेंगे कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कॉल आना बंद हो गया है। और गाइस साथ ही साथ आप लोग ऐसा भी कर सकते हैं कि ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल और फॉरेनर नंबर को ब्लॉक कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, अननोन नंबर और फॉरेनर नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली कट जाएगा। तो गाइस आप लोग इस एप्लीकेशन से डरे मत। अगर इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है तो लोन एप्लीकेशन के harassment और ब्लैकमेल से बचने का जो मैं सोल्यूशन बताया, अगर आप लोग इस सोल्यूशन को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। फिर भी गाइस अगर आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे मेरा व्हाट्सअप नंबर दिखने को मिल जाएगा, आप लोग व्हाट्सअप के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो का लास्ट में मैं यही कहूँगा कि इस Candy कैश लोन एप्लीकेशन एक टोटली अनसेफ और फर्जी लोन एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन से सावधान रहे और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें। और गाइस अगर आप लोग गूगल पे जाके Candy कैश कंप्लेन सर्च करेंगे तो इस एप्लीकेशन के खिलाफ आप लोगों को काफ़ी सारे कंप्लेन दिखने को मिल जाएगा और हर एक कंप्लेन पे ये कहा गया है कि Candy कैश लोन एप्लीकेशन एक टोटली अनसेफ और फर्जी लोन एप्लीकेशन है।
तो गाइस जैसे कि ये पहला कंप्लेन देख सकते हैं, इन्होंने कंप्लेन पे ये कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल करता है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए edited new picture contact list को सेंड करने की धमकी देता है। नीचे और कंप्लेन पे इन्होंने ये कहा कि ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल करके बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल करता है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए edited bad picture contact list को सेंड करता है। नीचे और एक कंप्लेन देख सकते हैं, इन्होंने भी कंप्लेन पे ये कहा कि एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल करता है और लोन रिपेमेंट के लिए बैड वर्ड यूज़ करता है और लोन रिपेमेंट के लिए edited new picture contact list में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर पर शेयर करता है। नीचे और एक कंप्लेन देख सकते हैं, इन्होंने भी कंप्लेन पे ये कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से ब्लैकमेल करता है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए edited new picture contact list को सेंड करता है। तो guys Candy cash loan application के खिलाफ आप लोगों को ऐसे काफ़ी सारे कंप्लेन दिखने को मिल जाएगा और हर एक कंप्लेन पे ये कहा गया कि Candy cash loan application एक टोटली अनसेफ और फर्जी लोन एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल करता है। और इस एप्लीकेशन के कंप्लेन देख के आप लोगों को ये भी पता चल गया होगा कि इस एप्लीकेशन पे लोन लेके काफ़ी सारे लोग ऑलरेडी फंस चुका है। तो गाइस इसीलिए मैं हर बार बोलता हूँ कि फेसबुक इंस्टाग्राम पे कोई भी लोन एप्लीकेशन की ऐड देख के तुरंत जाके उस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें। पहले यूट्यूब और गूगल पे जाके उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपर्ली वर्क करे कि नहीं, और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस दिया जा रहा है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितने दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड किया जा रहा है, ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। और कैसे भी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेने का सेफ तरीका क्या है। तो कि जब भी आप लोग कोई भी सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करने के लिए जाएंगे उसी टाइम उस मोबाइल की पूरा डेटा को क्लियर कर लीजिए, यानी उस मोबाइल पे जितने सारे photo, videos, call history, SMS history, contact list सब कुछ डिलीट कर दीजिए। फिर कैसे आप लोग उस मोबाइल पे फेक डेटा और फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट ऐड करके इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कीजिए। फिर कैसे अगर आप लोग लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों को लोन मिल जाता है और लोन पेमेंट के लिए अगर आप लोगों को harassment और ब्लैकमेल किया जाएगा तो आप लोगों को किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगा। तो गाइस यही था इसका एक छोटा नहीं तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।